नमस्कार, आप देख रहे हैं punjab kesari.com। मैं हूं आपके साथ अनुज यादव। पाकिस्तान के बीते लंबे समय से बुरे हाल हैं, यहां लोग आर्थिक तंगी से जूझ रहे हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान राजनीतिक संकट से भी जूझ रहा है। सिर्फ राजनीति के संकट से पाकिस्तान के हालात खराब होते जा रहे हैं, क्योंकि लंबे समय से पाकिस्तान में कोई सरकार टिक नहीं पाई है। बार बार सरकार यहां बदलती रहती है। इसी तरह फिर से पाकिस्तान में सरकार बदलने वाली है। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि पाकिस्तान में संसद को 9 अगस्त को भंग कर दिया जाएगा। प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने गुरुवार को इसका ऐलान भी कर दिया है। संसद सदस्यों के सम्मान के लिए एक डिनर का आयोजन भी किया गया है, जहां शहबाज संसद के सदस्यों के साथ मुलाकात भी करेंगे। कहा जा रहा है शहबाज ने मुलाकात के दौरान देश के राजनीतिक हालातों को लेकर बात की। सांसदों से मिलने के बाद ही प्रधानमंत्री शहबाज की तरफ से संसद को भंग करने का ऐलान किया गया। ऐसे में अब फिर से चुनाव होंगे और यहाँ फिर से नई सरकार बनेगी। वहीं मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक शहबाज ने सांसदों से सुझाव मांगा और कार्यवाहक प्रधानमंत्री और कार्यवाहक स्टेअप के लिए व्यवस्थाओं पर बात की। 9 अगस्त पाकिस्तान सियासत के लिए अहम होने वाला है, क्योंकि इस दिन प्रधानमंत्री शहबाज संसद भंग करने के लिए राष्ट्रपति को औपचारिक सुझाव भेजेंगे। संवैधानिक प्रावधानों के मुताबिक राष्ट्रपति को 48 घंटे के भीतर सुझाव पर हस्ताक्षर करने होते हैं। अगर किसी कारण की वजह से वो ऐसा नहीं कर पाते तो संसद अपने आप ही भंग हो जाती है। प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने इस बात का आश्वासन दिया है कि वह 3 दिनों तक विपक्ष के साथ चर्चा करने वाले हैं। इस चर्चा के बाद ही कार्यवाहक प्रधानमंत्री का नाम राष्ट्रपति को सौंपेंगे। हालांकि इस पर अगर कोई सहमति नहीं बनती है तो पाकिस्तान का चुनाव आयोग खुद कदम उठाएगा और प्रस्तावित नामों में से किसी एक को कार्यवाहक प्रधानमंत्री के तौर पर चुन लेगा। आपको बता दें कि पूर्व प्रधानमंत्री Imran khan के नेतृत्व वाला विपक्ष लंबे समय से चुनाव करवाने की मांग कर रहा था। शहबाज सरकार के कार्यकाल को लेकर बात करें तो कम समय तक ही वो पीएम रहे। पाकिस्तान की यही असली कमजोरी है कि वो जो भी सरकार आती है वो सही तरीके से नीतियों को नहीं चला पाती, जिसकी वजह से बार-बार सरकार बदलती रहती है। आपको याद होगा पिछले साल भी पूर्व पीएम Imran khan को अविश्वास प्रस्ताव के जरिए प्रधानमंत्री पद से हटा दिया गया था। उस दौरान विपक्ष ने Imran khan को लेकर कहा था कि वो अर्थव्यवस्था और विदेश की नीतियों को ढंग से नहीं संभाल पा रहे हैं, इसलिए उन्हें हटाना जरूरी है। इसके बाद ही विपक्षी पार्टियां इमरान के खिलाफ संसद में अविश्वास प्रस्ताव लेकर आई। प्रस्ताव पास होने के साथ ही 2018 में सत्ता संभालने वाले इमरान की विदाई हो गई। इसके बाद विपक्षी पार्टियों के गठबंधन साथ आया और मिलकर सरकार बनाई गई। इस सरकार में शहबाज शरीफ को प्रधानमंत्री बनाया गया, लेकिन बीते दिनों आर्थिक संकट और राजनीतिक संकट के चलते शहबाज शरीफ की भी विदाई होने वाली है। पाकिस्तान में शहबाज जनता के आर्थिक संकट से लड़ने की बजाय आपस में ही Imran khan से लड़ रहे हैं। दोनों की इस नफरत भरी सियासत से पाकिस्तान की जनता भूखी मरने को तैयार है। वहां सरकारों को सिर्फ अपनी कुर्सी की चिंता है, पाकिस्तान की नहीं। अब देखने वाली बात होगी कि किसे नया पीएम चुना जाता है।
खबर यहीं तक थी। इसके साथ आप देखते रहिए punjab kesari.com।